हाई फेट्स वेलकम टू टार्गर जी सेसी जैसा कि आप लोग जानते हैं अभी हाल ही में अगस्त के मन्त में आपका उत्पाद सिपाही का एक्जाम होने वाला है और विसेश सागा सिपाही के बार में बात करें तो यही इसका एक्जाम आपका सेक्टेμबर के मन्त में होने वाला है तो इस दोनों एक्जाम के लिए साथ ही साथ अगर आप जार्खन ये किसी भी एक्जाम की यारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह जार्खन के पर्मोग के लिए यह टॉपिक बहुत ही महत्पूर्ण होने वाला इसलिए वीडियो को आप पूरा अंत तक जुरू देखिएगा साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएग जो आपके एक्जाम में एक अच्छा आस्कोर करने के लिए टॉपिक है तो यहां पर देख सकते हैं स्कीन पर हमारा टॉपिक आप चुका है जार्खन के पर्मोग किले तो पर्मो किलों के बारे में जान लेते हैं यहां पर हमारा पहला किला क्या है पुलामु कीला है फॉलामू कीला इसकी जो आवस्थिति के बारे सर्फ करें तो यह जो है लाते हार में स्थित कहां पर लाते stret विसेश्ट प्रूंघ सी तक यह ज...? काफी जरूरी है इसका निर्मान चेरों वन्स के सासकों के दवारा कराए गया था इसकी विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् इसके अवस्थिति के बारे में आगर बात करें तो यह पलामू में इस थे तक ऑप पलामू में इस थे और इसकी विश्षथा चेरोवञ्स के सास्कों के दिवारा किया गया है किसके दिवारा चेरोवग्स्स कि कहां पर है पलामू में कहां पर है पलामू में है और इसकी विश्यस्ता क्या है या जो है तिर्भुजा कार है कैसा है तिर्भुजा कार है आगे देखते क्या है इसका निर्मान के बारें बात अगर करें तो इसको रोहिला सर्दा मुझहफर खां के दवारा निर्मित किया किसके दवारा मुझभपत खां के दवारा इसका निर्मान किया गया है नेक्स कुछन हमारे दिख लेते हैं फोर्थ क्या है जार्खत का किला फोर्थ क्या है तो चैनपूर का किला क्या है चैनपूर का किला इसकी अवस्थिती जो है पलामू में कहां पर है पलामू में है इसक की विशिष्टा है तो यह सारे टॉपिक के साथ साथ ऐसे कोश्चन आपके एक्जाम के लिए काफी इंपोर्टेंट होते हैं साथ ही साथ अभी हमारे चैनल पर जहार्खन के एक हजार कितना एक हजार जी के कोश्चन का एक सिरी चल रहा है जो पिछले बार हुए एक्जाम एसाइप पंचास अचीव और आई आरबी में पूछे वे स्वालों को लेकर के चलाए जा रहा है जो आपके आने वाले एक्जाम उत्पाफ सिपाही और विशेश साखा सिपाह दोनों इजाम के लिए बहुत जादा इंपोटेंट है अगर बात करें वैसे कोश्चनों की तो यह कोश्चन चो होते हैं काफी बार एक्जाम में पूछे गए हैं इसलिए अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो हमारे दिया के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक दिया गया है तो आप उस वीडियो को जा करके देख सकते हैं नेक्स्क्रिप्शन के हमारा है तो कैसी में यसे बंगाल का परिवेशद्वार भी कहा जाता है बहुत बाथ ऐसा भी कुछन पुछलिया जाता है किस कीले कि दो आज को ऑगासे तो आपको क्या बताना तीलीया गड़ किला क्या तेळीया गड़किलाक इससे बहुत जादे मंते कौन सा किला किस जगा पर caso ये जानना हम लोगों के यह काफी महतपुर्ण है जो कि exam point of view से देखे तो इस तरह के question पिछले बार भी पूछे गए हैं नेक्स question देख लेते हैं सीक्स हमारा क्या है यहाँ पर देखे 7 आ चुका है यहाँ पर पंच कोट का किला के बार में बात करें तो इसकी अवस्थिती जो है पंचेत पहाड़ी में है और इसे जो है पांच कोटों दिवारों से घिरा हुआ हुआ है और यह जो है पंचेत के गो सबसे पंच पर देख सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं नेक्ट कोंच कहा पर है तो एट यहां पर देख सकते हैं राँ गडग का क्ला क्या है राम रामगड का किला इसकी अवस्तिति जो है रामगड में कहां पर है रामगड में इसकी अवस्तिति है निर्मान इसका जो है राजा सबल राय करने करवाया था किसने करवाया था राजा सबल राय ने इसकी निर्मान करवाया था और इसकी विसिस्ता क्या है इसकी बनावट किला के बारे में तो यह कहां पर इस्थित है हजारी बार में कहां पर हजारी बार में इसकी विशिस्ता क्या है तो इसकी विशिस्ता इसे राज सरकार के दवारा पुलिस परसिक्षन केंदर बना दिया गया है तो इस तरह के कुश्चन आपके बन सकते हैं कि कौन सा किला को प नवरतनगण महल के बारे में अगर बोले और पता करें तो इसके बारे में यह गुमला में स्थित हैं और इसकी विश्ष्थ यह है कि यह महल कंगुरा सेली में दांते-दाथ पर कोटों दिवारों से घीरा हुआ है किसी घीरा हुआ है दाते दात दिवारों से घिरा हुआ है नेक्ष्ट हमारा ग्यारह है पाल कोट का राज महल क्या है पाल कोट का राज महल है देख सकते हैं यहाँ पर ग्यारह नमबर पाल कोट का राज महल यह कहां पर इस्ती थे तो यह रांची में पर राचे में इस्ति थे और इसकी विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष नरेस काला अरजुन ने कराया था, किस ने कराया था, पोरा हट के नरेस काला अरजुन ने इसका निर्मान करवाया था, नेक्ष देह लेते हैं हमारा 13 है, पोरा हट का किला, क्या है पोरा हट का किला, तो इसका निर्मान करवाया था, किस ने करवाया था, और इसके अवस्थि इती जो है पश्यमी से मूँ में है और इसकी विशिष्षिया है कि इसका निर्मात जगनात सिंग के दवारा कराया घय था तो यह वीडियो आपको कैसा लगा इसके अबारे में आप हमें जरूर बतने वीडियो अगर पसंद आपको आ या हो तो वीडियो को जो जुरूर उठा सके पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद